क्वेश्चन नंबर वन से शुरू करेंगे। देखो दिया हुआ है किस दिन पृथ्वी सूर्य के सबसे निकट होती है? On which day is the earth closest to the sun. क्या होगा आंसर? 4 जुलाई, 21 मार्च, 23 सितंबर या फिर 3 जनवरी। किस दिन जो है आपका पृथ्वी जो है वो सूर्य के सबसे निकट होता है? ये किस दिन पृथ्वी सूर्य के सबसे निकट होती है? तो ये होती है देखो 3 जनवरी को, ठीक है, 3 जनवरी, या फिर कभी-कभी ऑप्शन में आपको 4 जनवरी भी लिखा हुआ मिलता है, दोनों लगभग लगभग सही चलता है, आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। चलिए बढ़ेंगे अगले सवाल पे। अगला सवाल दिया हुआ है कि निम्न में से किस नदी को बंगाल का शोक कहलाती है? Which of the following river is called the morning of Bengal? Son, Gandak, Hooghly या दामोदर। क्या होगा आंसर? निम्न में से वह कौन सी नदी है जो कि बंगाल का शोक कहलाती है? बंगाल का शोक किस नदी को कहा जाता है? इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या होगा? तो बंगाल का शोक देखिए कहलाती है दामोदर नदी। क्या हो गया आंसर? तो ऑप्शन डी दामोदर नदी, ठीक है। चलिए अगला सवाल देखेंगे। अगला सवाल यहाँ पे है, यह देखो मिला हुआ है आपको कि निम्न में से कौन सी पर्वत चोटी संसार की दूसरी सर्वोच्च पर्वत चोटी है? Which of the following mountain peak is the second highest mountain peak in the world? Godwin Austen, Kanchenjunga, Nanda Devi या फिर नंगा पर्वत। क्या होगा आंसर? बिल्कुल सही करनी और बतानी है। इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या है? कौन सी संसार की वो पर्वत चोटी है जो कि दूसरी सर्वोच्च पर्वत चोटी है? तो वो है देखो आपकी गॉडविन ऑस्टिन। क्या हो गया आंसर? तो ऑप्शन ए गॉडविन ऑस्टिन हो गया, जिसको कि K2 भी बोलते हैं, याद रखिएगा। गॉडविन ऑस्टिन संसार की दूसरी सर्वोच्च पर्वत चोटी। अब पूछा जाएगा पहली कौन है, तो पहली सबको ही जान रहे हैं, पहली कौन है? तो पहली है देखो आपकी माउंट एवरेस्ट, ये तो सभी को लगभग पता है। पहला कौन हो गया? तो पहला माउंट एवरेस्ट हो गया। ये कहां पर है? तो ये आपका नेपाल देश में है। पूछा हुआ सवाल है कि सबसे ऊंची चोटी कौन सी है पहली नंबर पे, तो वो माउंट एवरेस्ट है। किस देश में है? नेपाल में है। नेपाल में माउंट एवरेस्ट को एक अलग नाम से जानते हैं, याद रखिएगा। नेपाल में जो है माउंट एवरेस्ट को सागर माथा कहते हैं। क्या कहते हैं? तो नेपाल में जो है माउंट एवरेस्ट को सागर माथा के नाम से जाना जाता है। पूछा हुआ सवाल है कि नेपाल को, नेपाल में माउंट एवरेस्ट को क्या कहते हैं? तो सागर माथा कहते हैं, ठीक है। और बाकी गॉडविन ऑस्टिन हो गया संसार का दूसरा सर्वोच्च पर्वत चोटी। अच्छा, भारत की सबसे ऊंची पर्वत चोटी कौन सी है? तो याद रखिएगा कंचनजंगा है, ठीक है। भारत की सबसे ऊंची पर्वत चोटी कौन सी है? तो वो कंचनजंगा है। अभी पहले पहले गॉडविन ऑस्टिन थी, पर उस पर जब से पीओके पर पाकिस्तान ने कब्जा किया तो वो पाकिस्तान के हिस्से में चली गई है। इसलिए मौजूदा में भारत की सबसे ऊंची पर्वत चोटी कौन सी है? तो कंचनजंगा है, सबको ध्यान में रखना है, ठीक है। चलो बढ़ते हैं अगला सवाल पे। अगला सवाल दिया हुआ है कि पृथ्वी का प्राकृतिक उपग्रह है, earth natural satellite is Aryabhata, Rohini, चंद्रमा या फिर मंगल। क्या होगा? पृथ्वी का प्राकृतिक उपग्रह कौन सा है? मैंने कल ही नोट करवाया था सबको, कल जो मैंने क्लास लिया था उसमें मैंने ये वाला आप सबको नोट करवाया था एक्स्ट्रा में, इसीलिए मैं बोलता हूं कि सारा क्लास अटेंड किया करो, कोई भी क्लास मिस नहीं होना चाहिए। चलिए करेंगे और बताएंगे पृथ्वी का प्राकृतिक उपग्रह कौन सा है। तो यह देखो चंद्रमा है। क्या हो गया आंसर? तो ऑप्शन सी चंद्रमा, जिस क्वेश्चन का बिल्कुल सही आंसर होगा। कितने प्राकृतिक उपग्रह हैं? तो केवल भारत का, केवल पृथ्वी का एक प्राकृतिक उपग्रह है, ठीक है। पृथ्वी के कितने प्राकृतिक उपग्रह होगा? तो केवल एक।
चलिए अगला सवाल पे चलेंगे। अगला सवाल यहाँ पे देखो दिया हुआ है, यह सवाल है कि निम्न में से किस राज्य की प्रति व्यक्ति आय सबसे अधिक है? Which of the following states has the highest per capita income? Goa, Punjab, Maharashtra या फिर गुजरात? क्या होगा आंसर? किस राज्य की जो प्रति व्यक्ति आय है यह सबसे अधिक है, वह कौन सा राज्य है जिसका प्रति व्यक्ति आय सबसे अधिक है? चलो जल्दी से करना और बताना, सभी का आंसर आना चाहिए, कोई भी मिस्टेक नहीं करेंगे, बिल्कुल सही सबको बताएंगे। तो सबसे ज्यादा प्रति व्यक्ति आय है देखो गोवा का। किसका आय सबसे अधिक है? तो वह राज्य है गोवा जिसका आय सबसे अधिक है। अब पूछा जाता है कि किसका आय सबसे कम है, तो याद रखिएगा बिहार का जो है प्रति व्यक्ति आय सबसे कम है पूरा देश में, ठीक है। सबसे व्यक्ति प्रति व्यक्ति आय जो है सबसे कम किस राज्य का है, तो वो बिहार राज्य है, ठीक है। चलिए अगला सवाल को देखेंगे। अगला सवाल यहाँ पे दिया हुआ है, देखो यह सवाल है कि लोकसभा में राज्यों को किस आधार पर सीटें आवंटित होती हैं? On what basis are the seats allotted to the states in the Lok Sabha? जनसंख्या, क्षेत्रफल, गरीबी या भाषा। जो लोकसभा है, लोकसभा में राज्यों को किस आधार पर सीटें मिलती हैं? जो लोकसभा है, लोकसभा में राज्यों को किस आधार पर सीटें दी जाती हैं? तो वो आधार है देखो जनसंख्या का। क्या हो गया आंसर? तो ऑप्शन ए जनसंख्या हो गया, ठीक है। चलिए बढ़ेंगे अगले सवाल पे। अगला सवाल देखो आपको दिया हुआ है, यह सवाल है, नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे यहाँ पे किया गया है कि निम्न में से किसे पूर्व का मोती के नाम से जाना जाता है? Which of the following is known as pearl of the east? Japan, Hong Kong, Sri Lanka या ताइवान? क्या होगा? चलिए देखते हैं आप सबका आंसर क्या आता है। बिल्कुल सही कीजिएगा और बताइएगा निम्न में से किसे जो है पूर्व का मोती बोलते हैं, पूर्व का मोती कौन कहलाता है? इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या है? बिल्कुल सही करनी है और सबको बतानी है। तो पूर्व का मोती जो है यह देखो श्रीलंका कहलाता है। क्या हो गया आंसर? तो श्रीलंका हो गया, ठीक है। श्रीलंका वालों का आंसर सही है, याद रखिएगा, पूर्व का मोती श्रीलंका को कहते हैं, ठीक है। चलिए बढ़ेंगे अगले सवाल पे। अगला सवाल यहाँ पे देखो दिया हुआ है, यह सवाल है कि भारत में हरित क्रांति का सर्वाधिक प्रभाव किस फसल पर पड़ा? Which crop was most affected by green revolution in India? गेहूं, धान, मक्का या फिर ज्वार। चलिए करेंगे और बताएंगे कि भारत में हरित क्रांति का जो है सर्वाधिक प्रभाव किस फसल पर पड़ा है। भारत में जो हरित क्रांति उसने सर्वाधिक प्रभाव किस फसल पर डाला? तो वो फसल है देखो आपका गेहूं, ठीक है। हरित क्रांति का जो सर्वाधिक प्रभाव है ये गेहूं पर पड़ा है। हरित क्रांति का सर्वाधिक प्रभाव किस फसल पर पड़ा? तो ये गेहूं पर पड़ा। चलिए अगले सवाल को देखेंगे। अगला सवाल मिला हुआ है कि भारत के राष्ट्रपति का चुनाव कितने वर्षों के लिए होता है? For how many years is the president of India elected? छह, पांच, चार या तीन? क्या होगा आंसर? भारत के जो राष्ट्रपति का चुनाव है ये कितने वर्षों का होता है? भारत के राष्ट्रपति का कार्यकाल भी बोल सकते हो कि भारत के राष्ट्रपति का जो कार्यकाल है ये कितने वर्षों का है? तो यह देखो होता है पांच वर्षों का, ठीक है। क्या हो गया आंसर? तो ऑप्शन बी पांच वर्ष। इसी के साथ साथ देखो पूछा जाता है कि उपराष्ट्रपति का कार्यकाल कितने वर्षों का होता है। इसके साथ साथ आपसे देखो पूछा जाता है कि राज्यपाल का कार्यकाल कितने वर्षों का होता है।
इसके साथ साथ आपसे देखो पूछा जाता है कि प्रधानमंत्री का कार्यकाल कितने वर्षों का है, और इसी में साथ में यहाँ पर देखो मुख्यमंत्री का भी पूछा जाता है कि कार्यकाल कितने वर्षों का है। तो इन चारों में सेम है और इसको भी मिला के कितना है, तो पाँच वर्ष ही है, ठीक है। चाहे उपराष्ट्रपति हो, राज्यपाल हो, प्रधानमंत्री हो, मुख्यमंत्री हो, सभी का कार्यकाल पाँच वर्षों का ही है, सबको ध्यान में रखना है। चलिए अगले सवाल पे चलेंगे। अगला सवाल यहाँ पे देखो दिया हुआ है कि स्वामी विवेकानंद ने रामकृष्ण मिशन की स्थापना की वर्ष। ये तो पता सबको रखना है कि रामकृष्ण मिशन को किसने स्थापित किया, तो स्वामी विवेकानंद जी ने। मैंने कुछ दिन पहले ही आप सबको ये वाला क्वेश्चन पढ़ाया था, लगभग को याद होगा जिन्होंने क्लास अटेंड किया है। दिया हुआ है Swami Vivekananda founded the Ramakrishna Mission in the year अठारह सौ इकसठ, अठारह सौ इक्यानवे, अठारह सौ तिरानवे या फिर अठारह सौ छियानवे। स्वामी विवेकानंद ने जो है रामकृष्ण मिशन की स्थापना किस वर्ष में की है? स्वामी विवेकानंद जी के द्वारा रामकृष्ण मिशन की स्थापना किस वर्ष में हुई? तो वो वर्ष है देखो आपका अठारह सौ छियानवे, या फिर इसी को छियानवे की जगह संतानवे लिखा हुआ भी मिल जाएगा तो वो भी सही रहेगा, कंफ्यूज नहीं होंगे, ठीक है। चलिए अगला सवाल देखेंगे। अगला सवाल यहाँ पे देखो दिया हुआ है कि भारत में प्रथम रेलवे लाइन किस ब्रिटिश गवर्नर जनरल के समय बिछाई गई थी? During which British governor general was the first railway line laid in India? Lord Dalhousie, Lord Curzon, Lord Wellesley या लॉर्ड लिटन। भारत में जो प्रथम रेलवे लाइन है ये किस गवर्नर जनरल के कार्यकाल में बिछाई गई? भारत में जो प्रथम रेलवे लाइन है ये किस गवर्नर जनरल के समय में बिछी थी? तो इसका जो राइट आंसर है यह देखो है लॉर्ड डलहौजी, ठीक है। क्या हो गया आंसर? तो ऑप्शन ए लॉर्ड डलहौजी। अच्छा कब बिछी थी? मैंने कुछ दिन पहले आप सबको नोट करवाया था कब बिछी थी। चलो आपका आंसर देखते हैं क्या है। आप सब मुझे अभी बताओगे, मैंने पूछा है कि प्रथम रेलवे लाइन भारत में कब बिछाई गई, ये आप सब बताओ। अभी चलो कमेंट करो, मैं देख रहा हूं किसका किसका आंसर आता है। बिल्कुल सही करना और बताना है यहाँ पे कि भारत में जो प्रथम रेलवे लाइन है ये कब बिछाई गई थी। इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या है जो मैं पूछ रहा हूं, चलो बिल्कुल सही करना, कब बिछाई गई? भारत में जो प्रथम रेलवे लाइन है ये कब बिछाई गई है? तो लगभग का आंसर आ गया है। जो सही आंसर है वो है देखो आपका अठारह सौ तिरपन। सबको ध्यान में रखेंगे, ठीक है। प्रथम रेलवे लाइन किसके कार्यकाल में बिछी? तो लॉर्ड डलहौजी के। कब बिछी? तो अठारह सौ तिरपन में, ध्यान में रखेंगे सब कोई। चलिए अगला सवाल यहाँ पे दिया हुआ है, देखो यह सवाल है कि किस गवर्नर जनरल के कार्यकाल के दौरान भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस बनी थी? The Indian National Congress was formed during the tenure of which governor general? Lord Ripon, Lord William Bentinck, Lord Dufferin या फिर लॉर्ड कर्जन। क्या होगा? किस गवर्नर जनरल के कार्यकाल के दौरान जो है भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस बनी? वह कौन सा गवर्नर जनरल है जिसका कार्यकाल के दौरान भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का स्थापना हुआ था? अब मैंने कल ही सबको पढ़ाया था कि कब बना था, तो अठारह सौ पचासी में बना था भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस। कहां पर स्थापित हुआ था? बॉम्बे में। किसने किया था? ए ओ ह्यूम ने। ये सब चीज मैंने आपको पढ़ा दिया है। अब यहाँ पर मानो लगे हाथ आपसे पूछा जा सकता है कि किस गवर्नर जनरल के दौरान भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस बनी, तो ये देखो बनी है लॉर्ड डफरिन के कार्यकाल के दौरान, ठीक है। चलिए हो गया। कब बनी है ये मैंने पढ़ा दिया है, पर नोट कर लोगे जो भी नया अभी कर रहे हो क्लास जिनको पता नहीं, अठारह सौ पचासी में हुई है, ठीक है। किसने किया था? तो करने वाले थे देखो ए ओ ह्यूम, सभी को ध्यान में रखना है, ठीक है। ए ओ ह्यूम ने स्थापित किया था। पहला अधिवेशन कहां पे हुआ था? तो पहला अधिवेशन याद रखोगे बॉम्बे में ही स्थापित हुआ था प्रथम अधिवेशन के साथ, ठीक है।
चलिए अगला सवाल पे चलेंगे। अगला सवाल यहाँ पे देखिए दिया हुआ है कि संसद के कितने सत्र होते हैं। ये देखिए थोड़ा सा यहाँ पे, चलिए बताइएगा सबको, ये यहाँ पे मिस्टेक हुआ है। चलिए बिल्कुल सही करना और बताना है संसद के कितने सत्र होते हैं, बजट सत्र, मानसून सत्र, शीतकालीन सत्र या फिर उपयुक्त सभी। क्या होगा, संसद का कुल कितना सत्र होता है? तो देखो जो संसद है ना, संसद का ये सारा का सारा सत्र है, संसद का ये सारा का सारा सेशन है, ठीक है। अगला सवाल पे चलेंगे। अगला सवाल मिला हुआ है कि काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान कहां पर स्थापित है? Where is the Kaziranga national park located? Orissa, Gujarat, Rajasthan या असम? चलिए बिल्कुल सही करना और बताना, जो काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान है ये कहां पर स्थित है? जो काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान है ये कहां पर है? इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या होगा? चलिए क्या आंसर आ रहा है पहले आप सबका मुझे देखना है, फिर मैं चलूंगा आगे। चलो बिल्कुल सही करना और बताना है यहाँ पर कि जो आपका काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान है ये कहां पे स्थित है। क्या आंसर आ रहा है? असम आ रहा है। बहुत बढ़िया, बिल्कुल सही आंसर है। असम करने वालों का आंसर बिल्कुल सही है। असम जितना भी बच्चा किया हो बिल्कुल सही आंसर यहाँ पे बताया हो, बहुत ही अच्छे। चलो चलेंगे अगला सवाल पे। अगला सवाल है जीके का अंतिम क्वेश्चन है, ठीक है। जीके का पंद्रहवां सवाल है, गारो हिल्स कहाँ है? Where is Garo hills? Tripura, Manipur, Meghalaya या फिर नागालैंड। जो गारो हिल्स है ये कहाँ पे स्थित है? जो गारो हिल्स है ये कहाँ पे लोकेटेड है? चलो देखते हैं आंसर। पूछा हुआ सवाल इंडियन आर्मी का, याद रखिएगा, बिल्कुल सही करने की कोशिश करेंगे सबको। गारो हिल्स कहाँ पे है? जो गारो हिल्स है ये कहाँ पे स्थित है? इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या होगा? गारो हिल्स कहाँ पर है? तो जो गारो हिल्स है यह देखो आपका मेघालय में है। क्या हो गया आंसर? तो ऑप्शन सी मेघालय हो गया, ठीक है। सी वालों का आंसर बिल्कुल सही है, बहुत अच्छा। सी की हो बिल्कुल सही बताया। चलो जीके का पंद्रह सवाल हो गया। अब सोलह नंबर सवाल से आपका यहाँ से जीएस रहेगा, साइंस का सवाल रहेगा। दिया हुआ देखो कि कास्टिक सोडा का रासायनिक सूत्र है। What is the chemical formula of caustic soda? NaOH, NaCl, NaHCO3 या फिर Na2CO3। Caustic soda का रासायनिक सूत्र क्या होता है? कास्टिक सोडा का केमिकल फॉर्मूला क्या है? चलिए देखते हैं आंसर क्या बताते हैं। चलिए बिल्कुल सही कीजिएगा, बताइएगा कास्टिक सोडा का रासायनिक सूत्र क्या होता है। पहले आप सब करो फिर मैं आगे चल रहा हूं। कास्टिक सोडा का रासायनिक सूत्र क्या होता है? तो बहुत बढ़िया आंसर करना है, NaOH होता है, ठीक है। कास्टिक सोडा का रासायनिक सूत्र हो गया NaOH। अगर पूछ देगा कि साधारण नमक का रासायनिक सूत्र क्या है, तो साधारण नमक में याद रखना है, साधारण नमक में हो जाता है NaCl, ठीक है। यहीं पे दिया हुआ है NaHCO3, याद रखेंगे ये जो है बेकिंग सोडा का रासायनिक सूत्र है, ठीक है। बेकिंग सोडा का रासायनिक सूत्र है NaHCO3, baking soda, या फिर इसी को देखो खाने वाला सोडा भी बोलता है कभी कभी, ठीक है, खाने वाला सोडा, तो दोनों में सही जाएगा, ठीक है, खाने वाला सोडा में भी। यहीं पर Na2CO3 दिया हुआ है, ये याद रखना, ये जो है धोवन सोडा का सूत्र है, ये जो है आपका वॉशिंग सोडा का सूत्र है, ठीक है। ये सारा चीज सबको ध्यान में रखिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, सबका सब सारा का सारा पूछा हुआ भी है प्रीवियस ईयर में।
चलो अगला सवाल है यहाँ पे आपका क्या क्वेश्चन दिया हुआ है, देखो यह सवाल आपको मिला हुआ है कि आयोडीन की कमी के कारण क्या होता है। What happens due to iodine deficiency, O2, अतिक्रियता, घेंघा, मिजेट या मधुमेह। आयोडीन की कमी के कारण कौन सा रोग होता है? आयोडीन की डिफिशियंसी की वजह से कौन सा रोग होता है? चलिए देखते हैं आंसर क्या कर रहे हैं, बिल्कुल सही कीजिएगा और बताइएगा आयोडीन की कमी से कौन सा रोग होता है। चलो बहुत ही इजी सवाल है और बहुत ही इंपॉर्टेंट सवाल भी है। क्या आंसर कर रहे हैं? तो आयोडीन की कमी से देखो घेंघा नामक रोग होता है। बहुत बढ़िया, बिल्कुल सही सभी का आंसर है, आयोडीन की कमी से जो है घेंघा रोग होता है। चलिए चलेंगे अगला सवाल पे। अगला सवाल मिला हुआ है कि ऊर्जा की एसआई इकाई है, what is the SI unit of energy, joule, newton, hertz या पास्कल। ऊर्जा की एसआई यूनिट क्या है, ऊर्जा की एसआई इकाई क्या होती है? तो ऊर्जा की जो एसआई इकाई है यह देखो जूल होती है, ठीक है, सबको ही ध्यान में रखोगे। क्या हो गया आंसर, तो जूल हो गया। इसी के साथ साथ न्यूटन किसका इकाई है, तो बल का इकाई है, ठीक है। यहाँ पे देखो हर्ट्ज दिया हुआ है, हर्ट्ज किसका इकाई है, तो आवृत्ति का इकाई है, फ्रीक्वेंसी का, ये फोर्स का हो गया। पास्कल दिया हुआ है, पास्कल किसका इकाई है, तो दाब का, प्रेशर का, ठीक है। चारों का चारों पूछा हुआ है, ध्यान में रखोगे, मिस्टेक नहीं होना चाहिए। चारों का चारों पूछा हुआ है प्रीवियस पेपर में आर्मी का। बल का इकाई न्यूटन, आवृत्ति फ्रीक्वेंसी का हर्ट्ज, दाब का पास्कल और ऊर्जा का जूल। चारों का चारों आया हुआ है अलग अलग पेपर में इंडियन आर्मी का पिछले सालों में, तो सबको नोट कर लेना क्योंकि एसआई यूनिट मात्रक वाला सवाल बहुत बार इंडियन आर्मी करती है और हर साल दे देती है, इसलिए सबको ध्यान में रखनी है। चलिए अगला सवाल पे चलेंगे। अगला सवाल आपको देखो मिला हुआ है यहाँ पर कि एड्स होता है, एड्स is caused जीवाणु से, फफूंद से या फिर कृमि से या विषाणु से। जो एड्स नामक रोग है ये किसकी वजह से होता है, बिल्कुल सही करनी है। चलिए देखते हैं आंसर क्या आ रहा है सबका, बिल्कुल सही करने की कोशिश कीजिएगा। जो एड्स नामक रोग है ये किसकी वजह से होता है, एड्स रोग किसके कारण होता है, तो यह देखो होता है आपका वायरस के कारण, ठीक है। एड्स जो है ये विषाणु के कारण होता है, यह वायरस के कारण होता है, ठीक है। विषाणु बिल्कुल सही आंसर होगा, D is the right answer, ठीक है। चलिए अगला सवाल पे चलेंगे। अगला सवाल मिला हुआ है, देखो यह सवाल है कि एलपीजी में कौन सी गैस मुख्य रूप से होती है, which gas is mainly in LPG, methane, carbon dioxide, butane या फिर सल्फर डाइऑक्साइड। जो एलपीजी है, एलपीजी में कौन सी गैस होती है, एलपीजी में कौन सा गैस पाया जाता है, बहुत ही इंपॉर्टेंट सवाल है, इंडियन आर्मी में बहुत बार आया है, बिल्कुल सही सबको करना और बताना है। चलिए देखते हैं क्या आंसर आ रहा है, बिल्कुल सही सबको कीजिएगा। एलपीजी में कौन सा गैस होता है, क्या आंसर कर रहे हो, ब्यूटेन को कर रहे हो, बहुत अच्छा आंसर है। यहाँ पर ज्यादातर का आंसर ब्यूटेन आया है, बिल्कुल सही आंसर किए हो, ब्यूटेन जो है राइट आंसर होगा, बहुत ही अच्छे, ब्यूटेन बिल्कुल सही आंसर है। चलिए चलेंगे अगला सवाल पे। अगला सवाल मिला हुआ है देखो कि बारूद होता है, हैव एमो, तत्व है, यौगिक है, मिश्रण है या तरल है। बारूद क्या होता है, बारूद जो है क्या है, ये जो है यहाँ पे सबको करना और बताना है। बारूद जो है क्या होता है, तो जो बारूद है यह देखो एक प्रकार का मिश्रण है, ठीक है। क्या हो गया आंसर, तो ऑप्शन सी मिश्रण हो गया, ठीक है।
बढ़ते हैं अगले सवाल पे। अगला सवाल यहाँ पे देखो दिया हुआ है कि भस्मों भस्मों का स्वाद होता है, does it taste like भस्म, या फिर इसी को देखो एक और तरीका से बेस भी लिखता है, ठीक है, जिसको कि हिंदी में एक और भाषा में क्षार भी बोलते हैं। खारा होता है, खट्टा होता है, मीठा होता है या स्वादहीन होता है। भस्मों का जो स्वाद है ये कैसा होता है, जो भस्म होते हैं, जो बेसेज होते हैं, उनका टेस्ट कैसा होता है। तो जो भस्म है, जो बेसेज है, उनका देखो जो टेस्ट है ये सलाइन होता है, यह जो है खारा होता है। क्या हो गया आंसर? तो ऑप्शन एक खारा सलाइन। यहीं पर देखो आपका ये स्वादहीन लिखा हुआ है, ठीक है, स्वादहीन में याद रखिएगा उदासीन विलयन, अगर न्यूट्रल सॉल्यूशन का पूछेगा टेस्ट कैसा है उदासीन विलयन का, तो वो स्वादहीन होता है, ठीक है। यहीं पे खट्टा लिखा हुआ है, तो खट्टा याद रखोगे, खट्टा अम्ल का स्वाद है, किसका स्वाद है? एसिड का स्वाद है, ठीक है। और बेस वाला कड़वा हो गया। ये अम्ल वाला देखो हमेशा आया है, पूछा जाता है कि अम्ल का टेस्ट कैसा होता है, तो खट्टा होता है, ठीक है। चलो बढ़ेंगे अगला सवाल पे। अगला सवाल देखो दिया हुआ है कि सूर्य द्वारा उत्सर्जित प्रकाश का रंग कैसा होता है? What is the colour of the light emitted by the sun? सफेद, लाल, पीला या नारंगी। सूर्य द्वारा जो उत्सर्जित प्रकाश का रंग है वो कैसा होता है? सूर्य द्वारा उत्सर्जित प्रकाश का रंग किस प्रकार का है? चलिए बिल्कुल सही करेंगे सब कोई, बताने की कोशिश कीजिएगा। सूर्य द्वारा, सूर्य द्वारा उत्सर्जित प्रकाश का रंग कैसा है? क्या आंसर आ रहा है? देखिए सफेद होता है, ठीक है, सफेद जो है राइट आंसर है। सूर्य द्वारा उत्सर्जित जो प्रकाश का रंग है ये सफेद होता है। चलिए अगला सवाल पे चलेंगे। अगला सवाल यहाँ पे देखो दिया हुआ है, यह सवाल है कि जंग लगने पर लोहे का भार, the weight of iron when rusted, बढ़ता है, घटता है, कोई परिवर्तन नहीं होता है या परिवर्तित होता है। जंग लगने पर लोहे के भार के साथ क्या होता है? जंग लगने पर जो लोहे का भार है वो क्या हो जाता है? तो जंग लगने पर जो लोहे का भार है यह देखो बढ़ता है। क्या होगा आंसर? तो ऑप्शन ए बढ़ता है, ठीक है, ध्यान में रखेंगे। क्या हो गया राइट आंसर? तो ऑप्शन ए बढ़ता है, ठीक है। अगला सवाल पे चलते हैं। अगला सवाल मिला हुआ है देखो कि थायमीन है, is thiamine vitamin C, vitamin B two, vitamin B six या विटामिन बी वन। थायमीन किसका रासायनिक नाम है, ऐसे भी पूछा जा सकता है। थायमीन जो है किस विटामिन का रासायनिक नाम है, चलिए करेंगे और बताएंगे सब कोई। तो थायमीन जो है यह देखो विटामिन बी वन का रासायनिक नाम है। क्या हो गया आंसर? तो option D vitamin B one हो गया। चलिए अगला सवाल को देखते हैं। अगला सवाल यहाँ पे देखो दिया हुआ है, यह सवाल है कि जब शुद्ध जल में डिटर्जेंट डाला जाता है तो पृष्ठ तनाव, when detergent is added to pure water then surface tension, बढ़ जाता है, घट जाता है, अपरिवर्तित रहता है या फिर अपरिमित हो जाता है। जब शुद्ध जल में डिटर्जेंट को डालते हैं तो उसके बाद पृष्ठ तनाव के साथ क्या होता है? शुद्ध जल को जब डिटर्जेंट में डाला जाता है तो उसके बाद पृष्ठ तनाव के साथ क्या होता है, ये आपको यहाँ पर बतानी है, ठीक है। ये घट जाता है तो देखो डिक्रीज भी लिखते हैं, ठीक है, डिक्रीजेज हो जाता है। तो देखिए जब शुद्ध जल को डिटर्जेंट में डालेंगे तो उसके बाद उसका जो पृष्ठ तनाव है वो घट जाता है। क्या हो गया आंसर? तो ऑप्शन बी, ठीक है, बी वालों का आंसर बिल्कुल सही होगा। चलो अगला सवाल पे चलेंगे। अगला सवाल यहाँ पे है, यह देखो आपको दिया गया है कि मानव की सामान्य स्वस्थ आंख के लिए स्पष्ट दृष्टि की न्यूनतम दूरी मापी जाती है। What is the minimum distance of clear vision for an normal healthy human eye? पचास सेंटीमीटर, दस सेंटीमीटर या फिर पंद्रह सेंटीमीटर या फिर पच्चीस सेंटीमीटर। क्या होगा आंसर? मानव की सामान्य स्वस्थ आंख के लिए स्पष्ट दृष्टि की न्यूनतम दूरी कितनी है?
यह जो है यहाँ पे सबको करना और बताना है। तो यह देखो है आपका 25 सेंटीमीटर, ठीक है, ध्यान में रखेंगे क्या हो गया आंसर, तो ऑप्शन डी 25 सेंटीमीटर हो गया। चलिए बढ़ते हैं अगला सवाल पे। अगला सवाल मिला हुआ है देखो कि तड़ित चालक आविष्कार किसने किया? Who invented the lightning driver? Graham Bell, Lord Lister, Benjamin Franklin या फिर आइंस्टीन। तड़ित चालक का आविष्कार निम्न में से किसके द्वारा किया गया? जो तड़ित चालक है उसका आविष्कार निम्न में से किसने किया है? इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या होगा? तो तड़ित चालक का जो आविष्कार है यह देखो किया है बेंजामिन फ्रैंकलिन ने। इस क्वेश्चन का जो सही आंसर हो गया वो हो गया ऑप्शन सी बेंजामिन फ्रैंकलिन, ठीक है। चलिए अगला सवाल को देखेंगे। अगला सवाल यहाँ पे है, यह देखो दिया हुआ है, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इंडियन आर्मी में बहुत बार आया है। निम्न में से किसे वर्गिकी का पितामह कहा जाता है? Who among the following is called the father of taxonomy? Engler, अरस्तु, लीनियस या फिर थियोफ्रेस्टस। निम्न में से किसे जो है वर्गिकी का पितामह कहते हैं? वर्गिकी के पितामह के रूप में किसको जाना जाता है? इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या होगा? बिल्कुल सही करना और सबको यहाँ पर बताना है। तो वर्गिकी का पितामह देखो बोलते हैं कैरोलस लीनियस को, ठीक है। सी करने वालों का आंसर बिल्कुल सही है, जिनका भी सी आया है उनका आंसर बिल्कुल सही है, सी जिन्होंने भी किया हो बिल्कुल सही बताया हो, ठीक है। चलो अब जो है यहाँ पे आपका जीएस का लास्ट क्वेश्चन, इसके बाद आपका मैथ शुरू हो जाएगा, ठीक है। साइंस का अंतिम क्वेश्चन है, बिल्कुल सही करना और यहाँ पे सबको बताना है। यदि किसी चलती हुई वस्तु के वेग को दोगुना कर दिया जाए तो उसका और उसकी, if the velocity of a moving object is doubled then his और हर। बहुत बार ये क्वेश्चन आया है इंडियन आर्मी में, तुरंत दोगुना हो जाएगा, गतिज ऊर्जा दोगुनी हो जाएगी, गतिज ऊर्जा चार गुनी हो जाएगी या फिर भार दोगुना हो जाता है। यदि आपने अभी तक भी क्लास को लाइक नहीं किया तो सबको जल्दी से लाइक बटन प्रेस कर दोगे, सभी लोग लाइक जरूर कर देना, सभी लोग शेयर कर दीजिएगा अपने सभी दोस्तों तक। और जो भी Agniveer Army परीक्षा में सिलेक्शन चाहते हैं, अपना सिलेक्शन चाहते हो Agniveer Army परीक्षा में, तो सभी लोग सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पर जरूर सेट कर लेना, ताकि जो भी क्लास उसकी अपडेट आप तक सबसे पहले पहुंचे। और जो भी क्लास आ रही है उन सभी क्लासेस को आप सब अटेंड जरूर कीजिए एक बजे और जो है शाम साढ़े छह बजे, ठीक है। तो देखो यहाँ पे क्या हो गया आंसर, तो ये चार गुना हो जाता है, ध्यान में रखिएगा। जब भी किसी चलती हुई वस्तु के वेग को दोगुना कर दोगे तो उसके बाद जो, जो उसका गतिज ऊर्जा है वो चार गुना हो जाता है। चलो आगे बढ़ेंगे, यहाँ से आपका मैथ का सवाल शुरू हो रहा है, ठीक है। यहाँ से जो आपके मैथ के क्वेश्चंस की शुरुआत होगी। दिया हुआ है देखो यहाँ पर कि यदि तीन क्रमिक संख्याओं का योग इक्यासी है तो मध्य की संख्या होगी। If the sum of three consecutive numbers is 81 then the number of the middle will be 17, 25, 27 या फिर 72। क्या होगा? चलिए करना और बताना है कि यदि तीन क्रमिक संख्याओं का योग इक्यासी है तो मध्य की संख्या कौन सी है, मध्य की संख्या जो है कितनी होगी, यह जो है यहाँ पे सबको करना और बताना है। तो हम लोग क्या कर लेंगे, देखो हम लोग यहाँ पे मान लेंगे, माना तीनों क्रमिक संख्या, एक को x मान लिया, दूसरा को x plus one मान लिया, तीसरा को x plus two मान लिया, ये तीनों क्रमिक संख्या हो गया, ठीक है। क्या बोला, तीनों का योग इक्यासी है, मतलब कि x plus में हो गया x plus one, ठीक है, प्लस में हो गया x plus one और then plus में हो गया आपका x plus two, तीनों का योग कितना है, इक्यासी है, ठीक है। यहाँ पे एक्स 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 कितना हो गया, तो ये थ्री एक्स हो गया, प्लस में यहाँ पर एक है और यहाँ पे दो है तो ये तीन हो गया, बराबर में कितना आ गया, इक्यासी आ गया, ठीक है यहाँ तक। अब क्या हो गया देखो थ्री एक्स इक्वल टू इक्यासी माइनस तीन कर दो तो आपका देखो आएगा अठहत्तर, ठीक है। तीन से जो अठहत्तर है यह देखो कट हो जाएगा आपका तीन दूनी छह, बचा यहाँ पर आपका कितना, तो एक और आठ, तो फिर हो गया आपका यहाँ पर देखो, चलिए जल्दी से करेंगे और सबको बताएंगे, तीन दूनी छह हो गया, बचा है एक, तो फिर हो गया तीन छह अठारह, मतलब कि यहाँ पे छब्बीस आ रहा है, ठीक है, छब्बीस आ गया। अब जल्दी से फाइनल कर दो आंसर आपका क्या होगा, छब्बीस आपने एक्स निकाल लिया है, क्या आंसर आ रहा है, आंसर सबका आने लगा है, बहुत ही अच्छा आंसर कर रहे हो। देखो यहाँ पर अब कितना हो गया, तो ये आपका पूछा था तो मध्य की संख्या कौन सी है, मध्य वाला कौन सा है, ये है एक्स प्लस वन, ठीक है, आपका छब्बीस आया है, और एक मध्य वाला कौन सा हो गया, एक जोड़ना है, तो छब्बीस और एक कितना हो गया, सत्ताईस हो गया। इस क्वेश्चन का सही आंसर कितना है, तो यह है ऑप्शन सी सत्ताईस, यह जो है बिल्कुल सही आंसर होगा, सत्ताईस जो है राइट आंसर है, ठीक है, सत्ताईस आया है सबका, बहुत ही अच्छा आंसर किए हो। चलो अगला सवाल पे चलेंगे। यह देखो यहाँ पे दिया हुआ है यदि पंद्रह कलम का मूल्य रुपए एक सौ अंठानवे हो तो पच्चीस कलम का मूल्य कितना होगा। यह जो है यहाँ पे सबको करना और बताना है कि यदि पंद्रह कलम जो है उनका मूल्य एक सौ अंठानवे है तो पच्चीस कलम पच्चीस पेन्स का मूल्य क्या होगा। बिल्कुल इजी सा सवाल है, टफ क्वेश्चन नहीं है, जल्दी से करेंगे और बताएंगे। तो हमने देखो क्या करना है ना, हमने देखो मान लेना है यहाँ पर सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, पहले जो है एक कलम का मूल्य जो है हम लोग निकाल लेंगे, ठीक है। तो एक कलम का मूल्य कितना हो गया, तो ये हो गया देखो एक सौ अंठानवे, पंद्रह से भाग दे दो तो हमें एक कलम का मूल्य मिल जाएगा एक सौ अंठानवे बटा पंद्रह, पंद्रह से किया तो पंद्रह एकम पंद्रह, ठीक है, चार बचा तो कितना हो गया पंद्रह तिया पैंतालीस, ठीक है यहाँ पे। और फिर कितना बचा आपका यहाँ पर देखो, तो फिर से आपका बचा हुआ है, चलिए पंद्रह एकम पंद्रह हो गया, ठीक है, बचा हुआ है यहाँ पे आपका चार और आठ, अड़तालीस हो गया, फिर पंद्रह तिया पैंतालीस हो गया, बचा तीन तो फिर हो गया पंद्रह दूनी तीस, मतलब कि तेरह दशमलव दो आ गया। तो एक कलम का मूल्य कितना है, तो एक पेन का जो प्राइस है वह है तेरह दशमलव दो रुपए। तो पच्चीस कलम का मूल्य निकालना है यहाँ पर आपको, तो आप सभी समझ ही चुके हैं क्या निकालना है। देखो पच्चीस कलम का मूल्य यह जो है हम लोग को यहाँ पे निकालना है, तो सिंपल सा क्या कर देंगे तेरह दशमलव दो गुना में पच्चीस, अब जो है हमें हमारा आंसर मिल जाएगा। चलिए देखते हैं क्या आंसर किए हैं, बहुत ही अच्छा आंसर है, सभी का सही है। पच्चीस गुना तेरह दशमलव दो जब करोगे तो आपका कितना आएगा, तो यह देखो आ जाएगा तीन सौ तीस। बिल्कुल सही आंसर है सबका, बिल्कुल सही आपने बताया हुआ है। क्या हो गया राइट आंसर, तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है ये हो गया तीन सौ तीस, यह जो है बिल्कुल सही आंसर होगा। चलिए बढ़ेंगे अगले सवाल पे। अगला सवाल देखो आपको यहाँ पे दिया हुआ है, यह सवाल है आपका देखो यहाँ पे इजी सा सवाल है, बोर्ड मास का सवाल है, जल्दी से करेंगे सबको और बनाएंगे। देखिए क्या दिया हुआ है यहाँ पे छह हजार दस है, माइनस में आपका देखो छह हजार भागा में है दस, ये चीज दिया हुआ है। चलिए देखते हैं क्या आंसर आ रहा है, किसका किसका क्या आंसर आता है, यही जो है मैं देखने वाला हूं। चलिए बिल्कुल सही सबको कीजिएगा, बताइएगा अपना अपना आंसर क्या आंसर कर रहे हैं। चलिए बिल्कुल सही सबका आंसर आना चाहिए, गलती मत कीजिएगा, सभी का आंसर बिल्कुल सही चाहिए और बिल्कुल सही सबको करने की कोशिश कीजिएगा। चलिए क्या आंसर आ रहा है, तो देखो मैं यहाँ पे आपसे बनाता हूं, मैं बनाता हूं, देखो क्या दिया हुआ है छह हजार दस माइनस में हो गया। देखो जब देखो दस से आप छह हजार, पहले बोर्ड मास है तो बोर्ड मास में ऐसा मत करना कि इसमें इसको घटा देना तो दस बचेगा, दस से दस को भाग दे दोगे तो एक आ जाएगा, बिल्कुल नहीं। बोर्ड मास से पहले भाग का काम होता है, तो दस से पहले छह हजार को भाग देंगे तो कितना आया, तो ये छह सौ बार में कट होगा, ठीक है।
अब कितना हो गया तो 6010 में से 600 को घटा दो तो आपका आएगा देखो यहाँ पर चौवन सौ दस, ये राइट आंसर है। तो इस प्रकार हमारा जो सही आंसर होगा यह देखो आपका दिया हुआ है ऑप्शन डी में, यह जो है सही आंसर है, ठीक है। ऑप्शन डी जो इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही आंसर होगा, सभी लोग को ध्यान में रखनी है, ठीक है, डी राइट आंसर है। चलिए अगला सवाल आपको यहाँ पे दिया हुआ है, देखो यह क्वेश्चन है कि सैंतीस पूर्णांक एक बटा दो, ये देखो ऐसे लिखा हुआ है, ठीक है, यह जो है आपका इस प्रकार से लिखा हुआ है, सैंतीस पूर्णांक एक बटा दो में कितने एक बटा आठ में कितने एक बटा आठ है, मतलब कि इसको क्या करना हमें एक बटा आठ से भाग दे देना है, ठीक है। चलिए बिल्कुल सही कीजिएगा और सबको बताइएगा। तो सैंतीस दूनी देखो पहले इसको तोड़ लेंगे पूर्णांक को, सैंतीस दूनी चौहत्तर और एक हो गया पचहत्तर, मतलब कि ये हो गया पचहत्तर बटा में दो, नीचे बटा में आ गया आपका एक बटा आठ, ठीक है, यहाँ तक। अब कितना होगा तो यह देखो हो गया पचहत्तर बटा दो गुना में जस्ट उल्टा होगा, भिन्न का भाग है, तो ये हो गया आपका ये आठ बटा एक हो जाएगा, ठीक है, आठ ऊपर चला जाएगा, एक नीचे आ जाएगा, दो से कितना बार में, चार बार में। अब बना दो यहाँ पे क्या हो जाएगा पचहत्तर गुना में चार, पचहत्तर गुना चार करेंगे तो कितना आएगा, तो यह देखो आ गया आपका तीन सौ, यह जो है राइट आंसर है, कहाँ पे दिया हुआ है तो ऑप्शन डी में तीन सौ जो है आपका बिल्कुल सही आंसर है, ठीक है। चलिए अगला सवाल पे बढ़ेंगे। अगला सवाल आपको देखो दिया हुआ है यहाँ पे, क्या सवाल है आपका, ये सवाल आपको मिला हुआ है कि 48 को किस संख्या से गुना करने पर प्राप्त गुणनफल 173 तथा 240 के गुणनफल के बराबर होगा, यह जो आपको यहाँ पे बताना है। तो हम लोग क्या करेंगे, सबसे पहले लिख लेंगे, देखो माना हम लोग उस संख्या को मान लेंगे, माना संख्या बराबर में x, ठीक है, यहाँ तक क्या दिया 48 को किस संख्या से गुना करने पर प्राप्त गुणनफल, तो हमने क्या किया 48 को गुना कर दिया x से, बराबर में जो प्राप्त गुणनफल, जो प्राप्त गुणनफल हो रहा है वो कितना एक सौ तिहत्तर तथा दो सौ चालीस के गुणनफल के बराबर है। तो एक सौ तिहत्तर का और 240 का गुणनफल मतलब कि एक सौ तिहत्तर गुना में 240, ठीक है, यहाँ तक। अब x बराबर इसको कर दो, ये कितना हो गया तो ये हो गया देखो एक सौ तिहत्तर गुना में 240 बटा में हो गया 48, ठीक है। 48 से कितना बार में कट होगा तो 48 से देखो ये कितना बार में कट हो जाएगा, बिल्कुल सही करेंगे और सबको ही। तो 48 से देखो ये जो है सिंपल सा आपका पांच बार में, देखो यहाँ पे पांच से कट हो जाएगा, कितना हो गया आठ पच्चे हो जाएगा चालीस और पच्चू का बीस और चार चौबीस, पांच बार में कट हो गया। अब एक सौ तिहत्तर गुना पांच कर दो, आपका जो है आपका आंसर मिल जाएगा। तो कितना हो गया पच तिहाई पंद्रह, सात पच्चे पैंतीस और फिर एक हो गया आपका यहाँ पर देखो कितना छत्तीस, ठीक है, पांच एकम पांच और तीन हो गया आठ, मतलब कि राइट आंसर होगा आठ सौ पैंसठ। जो सही आंसर है यह है ऑप्शन सी। किनका किनका सी है, आठ सौ पैंसठ वालों का बिल्कुल सही आंसर है, लगभग का सी है, बहुत बढ़िया, सी बिल्कुल सही आंसर होगा, बहुत ही अच्छे। चलिए बढ़ते हैं अगला सवाल पे। अगला सवाल देखो दिया हुआ है, यह सवाल है आपका यहाँ पर, बिल्कुल सही कीजिएगा इसको, इसमें कोई भी मिस्टेक नहीं करेंगे, सभी का आंसर बिल्कुल सही जाना चाहिए, ठीक है। क्या दिया हुआ है देखो कि तीन के प्रथम सात गुणजों का औसत कितना है। चलो देखते हैं किसका किसका आंसर आता है। तीन के प्रथम सात गुणज का औसत बोला है, बिल्कुल इजी सा सवाल है। देखो देखो तीन के प्रथम सात गुणज, तो पहले इनको लिख लो, एक तीन हो गया, अगला कौन सा होता है तो छह, अगला वाला नौ, फिर हो गया बारह, फिर होता है पंद्रह, आगे कितना हुआ तो आगे हो गया अट्ठारह, फिर हो गया इक्कीस। अब औसत बोला तो औसत में क्या करते हैं, इन सबको जोड़ लेते हैं, जो भी संख्या दिया उन सबको जोड़ लेते हैं और जोड़ने के बाद जो जितना टोटल संख्या उससे भाग दे देते हैं। तो टोटल संख्या कितना है, एक दो तीन चार पांच छह सात, तो क्या करेंगे सात से भाग दे देंगे। चलो अब इसको जल्दी से जोड़ लो, जोड़ के बताओ तो कितना आंसर आ रहा है। चलिए देखते हैं सबका, बिल्कुल सही कीजिएगा। देखिए औसत का सवाल है, इजी सा सवाल है। चलिए देखते हैं कितना आता है, क्या आंसर हो रहा है, कितना आंसर कर रहे हो देखना है आप सबका, बिल्कुल सही बताइएगा सबको। तो जोड़ने पर कितना आया, बहुत ही अच्छा, सबका आंसर आ गया। देखो जो इस टोटल को जोड़ोगे तो आपका चौरासी आएगा, ठीक है, नीचे हो गया सात बटा में, बाकी सात से कितनी बार में कट होगा, बारह सते चौरासी। क्या हो गया आंसर, तो ये हो गया ऑप्शन डी बारह, यह जो है राइट आंसर होगा, सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, ठीक है। चलिए अगला सवाल पे चलेंगे। अगला सवाल देखो आपको दिया हुआ है यहाँ पर कि ए, बी तथा सी की आयु क्रमशः बत्तीस वर्ष, छत्तीस वर्ष तथा छियालीस वर्ष है, इनकी औसत आयु कितनी है। क्या बताया, औसत निकालने के लिए क्या करते हैं, तो जो भी संख्या दिया हुआ है उनको पहले जोड़ लो। तो ये बत्तीस मानो जोड़ दिया, फिर हमने छत्तीस जोड़ दिया, फिर हमने छियालीस जोड़ दिया, और टोटल जितना संख्या दिया हुआ उससे भाग दे दो। कितना संख्या दिया हुआ है, तो तीन सौ संख्या दिया हुआ है, तो नीचे आ गया यहाँ पे तीन। चलो इनको जोड़ते हैं, तीन दो छह, छह और दो हो गया आठ, आठ और छह कितना हो गया, तो आठ और छह हो गया चौदह का चार, कैरी किया एक, हासिल एक बचा तीन। अब यहाँ पे कितना करेंगे हम लोग, तो हो गया देखो तीन तीन छह, छह चार दस और चार हो गया चौदह, एक सौ चौवालीस, एक सौ ग्यारह आ रहा है, ठीक है, मतलब कि राइट यहाँ पे आ गया देखो एक सौ चौदह, ठीक है, नीचे हो गया बटा में तीन। चलिए बताइए अब कितना आएगा, जोड़ने पर कितना आया देख लो फिर से, छह और दो आठ और चार हो गया चौदह, तीन तीन छह चार दस और एक ग्यारह हो गया यहाँ पे। अब तीन से इसको कट करेंगे तो कितना बार में कट होगा, देखो तीन तिहाई नौ बचा दो आठ थ्री की चौबीस, मतलब कि अड़तीस इसका सही आंसर है। क्या हो गया आंसर, तो ऑप्शन डी अड़तीस की हो, बहुत अच्छा, अड़तीस वालों का आंसर बिल्कुल सही है, बहुत ही बढ़िया। चलिए अगला सवाल पे चलेंगे। अगला सवाल यहाँ पे देखो आपको दिया हुआ है, यह सवाल है कि बारह चौदह चौबीस का चतुर्थ अनुपात क्या है। आपको जो है यहाँ पे फोर्थ रेशियो निकालना है, आपको जो है यहाँ पे चतुर्थ अनुपात निकालना है। देखिए चतुर्थ अनुपात जब भी दिया है तो कैसे निकालेंगे, तो एक हो गया बारह, ठीक है, दूसरा है चौदह। अब यहाँ पे डबल रेशियो लग जाता है, समानुपात प्रोपोर्शन का साइन लगता है, ये हो गया चौबीस, ठीक है, ये चीज तो आपको मिल गया, इसको हमने सजा लिया है, केवल बारह अनुपात चौदह हो गया पहला, फिर समानुपात का चिन्ह लगेगा चौबीस। अब देखो ये हमें मिला नहीं है चतुर्थ अनुपात, तो इसको हम लोग क्या करेंगे, एक्स लिख लेंगे, ठीक है। तो अब ये कितना हो गया, तो अब देखो अनुपात का मतलब यहाँ पे बट्टा, तो बारह बट्टा चौदह, ये समानुपात मतलब कि बराबर होता है, प्रोपोर्शन मतलब इक्वल टू टू, यहाँ पे बराबर का साइन आ गया, ऊपर में हो गया चौबीस और नीचे बट्टा में एक्स आ गया, ठीक है। अब यहाँ पे क्रॉस मल्टीप्लीकेशन कर दो तो ये कितना हो गया, तो ये हो गया देखो बारह गुना में एक्स बराबर में हो गया आपका चौबीस गुना में चौदह, ठीक है। अब कितना आ जाएगा, तो अब देखो आपका हो गया एक्स बराबर में यहाँ पर चौबीस गुना में चौदह, नीचे हो गया बारह, बारह से कितनी बार में कट होगा, दो बार में, ठीक है। तो x बराबर कितना आ गया, तो x बराबर आ गया देखो दो गुना चौदह, मतलब कि सही आंसर है अट्ठाईस, या जो है सही आंसर होगा अट्ठाईस किए हो, बिल्कुल सही आंसर है सबका, बहुत ही बढ़िया। अट्ठाईस वालों का जो आंसर है बिल्कुल सही है, बहुत ही अच्छे। क्या हो जाएगा आंसर, तो ट्वेंटी एट होगा, बहुत बढ़िया कर रहे हो, ऐसे ही करते रहना, बिल्कुल सही आंसर है सबका, ठीक है।
चलो अगला सवाल यहाँ पे देखो आपको कुछ इस प्रकार से लिखा हुआ है, नौ का स्क्वायर यहाँ पे है वॉट, बराबर में लिखा हुआ है वॉट बटा में है नौ, ठीक है। तो हमने क्या करने को वॉट इक्वल टू मान लेना है एक्स, हमने क्या किया वॉट इक्वल टू एक्स माना हुआ है, ठीक है, जो प्रश्नवाचक चिन्ह उसकी जगह हमने हमने एक्स मान लिया। तो अब कितना आ गया, ये आपस में गुना हो जाएंगे, ठीक है। तो सबसे पहले यहाँ पे देखो आ गया, मानो इसको लिख लेते हैं नौ का स्क्वायर बटा में एक्स, फिर बराबर में हो गया एक्स बटा में नौ। हमने यहाँ पे क्या किया, एक्स मान लिया केवल, ठीक है। अब इनको क्रॉस मल्टीप्लीकेशन कर दो, ठीक है, कितना आ गया देखो, तो अब आ गया ये एक्स स्क्वायर, एक्स एक्स में होगा तो एक्स स्क्वायर आ गया बराबर में। अब यहाँ पे नौ का स्क्वायर गुना नौ करोगे तब एक और नौ बढ़ गया, मतलब कि ये यहाँ पे नौ का क्यूब हो जाएगा, ठीक है, सिंपल सा है, नौ का क्यूब हो गया। या फिर इसी को मानो यहाँ पे हमने कर लिया इतना, ठीक है, या फिर इसी को देखो कितना लिख सकते, नौ का क्यूब लिख दिया हमने, तो इसको देखो हमने नौ गुना नौ गुना नौ इतना तो लिख ही सकते हैं, ठीक है। तो अब एक्स स्क्वायर बराबर में कितना आ गया, तो नौ नवा इक्यासी, इक्यासी नवा होता है सात सौ उनतीस, ठीक है, इतना हो गया, इक्यासी नवा सात सौ उनतीस हो जाएगा। जब नौ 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 को गुना करोगे तो सात सौ उनतीस हो गया, ठीक है। आंसर कर रहे हो जल्दी से करना, लगभग का आंसर आ भी गया, सबको ही बताइए, रुकना नहीं चाहिए कोई भी, सभी का आंसर आना चाहिए, बिल्कुल सही कीजिएगा, इतना तक हो चुका है। अब क्या होता है, तो देखो x बराबर जो सात सौ उनतीस है सत्ताईस का स्क्वायर होता है, मतलब कि x बराबर में क्या हुआ तो सात सौ उनतीस रूट में आ गया, इधर स्क्वायर है तो उधर जाएगा रूट में हो जाएगा, ठीक है। अब क्या हो गया, तो अब जो देखो इधर कर देते हैं या फिर यहाँ पे करते हैं, चलो अब क्या हो गया, तो अब देखो जो सात सौ उनतीस है ना ये सत्ताईस का स्क्वायर होता है, तो रूट में आ गया आपका सत्ताईस का स्क्वायर, एक सौ सत्ताईस बाहर आ जाएगा, तो सही आंसर हो गया देखो आपका 27, दो स्क्वायर है यहाँ पे, तो हमारा सही आंसर आ जाएगा 27, यह जो है बिल्कुल सही आंसर है, ठीक है। आपको देखो यहाँ पर यह चीज जो आपको दिया हुआ है कि अंडर रूट में zero point zero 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 है, फिर सेवन टू नाइन है, यह जो है आपको यहाँ पे सवाल दिया हुआ है, बिल्कुल इजी वे में इसको बनाएंगे, बिल्कुल आसान क्वेश्चन है। देखो देखो ऐसा जो क्वेश्चन मिले तो आपको बनाने का दो तरीका है, एक तो दशमलव हटा के नीचे जितना अंक बाद दशमलव है उतना जीरो लगा दो, तो वो काफी लंबा मेथड हो जाता है। डायरेक्टली भी बना सकते हैं कि देखिए हम लोग को यहाँ पे क्यूब दिया हुआ है, ठीक है, हम लोग को क्या करना है, घनमूल निकालना है, तो जो सात सौ उनतीस होता है पहले ये पता कर लेंगे कि यह किसका घनमूल है, तो ये देखो घनमूल होता है, ये क्यूब होता है नौ का, ठीक है, नौ लिख दिया हमने। अब देखना होगा कि दशमलव कितना अंक के बाद लगाएंगे, तो क्यूब है, क्यूब का मतलब घनमूल का मतलब क्या होता है कि तीन तीन अंक का जुड़ा बनता है, तो ये देखो तीन अंक और फिर ये देखो तीन अंक, मतलब कि छह अंक हो गया, तो छह अंक यहाँ पे है, तो तीन अंक के लिए एक अंक के बाद दशमलव लगाएंगे, फिर यहाँ पर आपका नेक्स्ट में क्या वापस तीन अंक, मतलब कि दो अंक के बाद जो यहाँ पे दशमलव लगा देंगे, तो ये हो गया देखो जीरो दशमलव जीरो जीरो नौ, जीरो दशमलव जीरो नौ, ये जो है राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है, बिल्कुल सही आंसर क्या होगा, तो ऑप्शन सी, क्योंकि हमने तो सात सौ उनतीस जो है नौ का क्यूब होता है तो पहले नौ लिख दिया, फिर उसके बाद यहाँ पर देखो छह अंक के बाद दशमलव है, मतलब जब दशमलव टूटेगा तो वो दो अंक के बाद बन जाएगा, क्योंकि घनमूल है तो दो अंक के बाद लगा दिया, इजी देखो तुरंत बन गया, ठीक है। ऐसे ही कोशिश करेंगे कि जितना आसानी से बन पाए उसको बना के कंप्लीट कर लेनी, हमें ज्यादा लंबा नहीं लेके जाना है, ठीक है। क्या दिया हुआ है देखिए कि दशमलव भिन्न को साधारण भिन्न में बदले, ये यहाँ पे आपका सिंपल सा दशमलव भिन्न दिया हुआ है, ठीक है? ऐसे मिला हुआ है आपको, देखो ज़ीरो दशमलव तीन तीन तीन, ये चीज़ आपको दिया गया है। देखिए, इसको बनाने का सबसे आसान तरीका होता है कि आगे तो सेम चल रहा है, ठीक है? तो इसलिए हम लोग क्या कर लेंगे यहाँ पर, जब एक पहला डिजिट हो गया, उसके आगे जब सारा का सारा सेम चले तो मानो ये यहाँ तक ठीक है और बाकी इसके आगे सेम डिजिट है, तो इसलिए क्या करेंगे, यहाँ पे बार लगा देंगे। सबको को ध्यान रखना है, ऐसा क्वेश्चन आपको जब भी मिले कि दशमलव के बाद जो डिजिट है उसके बाद same as digit same as अंक चल रहा है, तो क्या करेंगे कि दशमलव के बाद उस पहला अंक को लिख लेंगे, बाकी उसके ऊपर बार लगा देंगे। इसका मतलब यही संख्या जो आगे लगातार आएगी, ठीक है। अब यहाँ से जब दशमलव हटाएँगे तो नीचे देखो एक अंक के बाद दशमलव था तो लग गया दस, ठीक है, मतलब कि ये हो गया तीन के ऊपर बार लगा हुआ है, यहाँ पे दस हो गया, ठीक है हमारा। अब देखिए जब आप बार को यहाँ से हटाइएगा तो नीचे वाला जो वैल्यू है वो एक कम हो जाता है, ठीक है। हर से डिनोमिनेटर में से जो है, जब ऊपर से बार हटेगा तो एक मान उसका कम हो जाएगा, तो ऊपर तो तीन है ही, अब इस बार को हटाएँगे तो नीचे दस था तो ये कितना बन गया, तो ये एक कम हुआ तो नौ बन गया, ठीक है। इसको कट कर दो, तीन एकम तीन, तीन तिहाई नौ, मतलब कि एक बटा तीन जो है राइट आंसर होगा। क्या हो गया आंसर, तो ऑप्शन ए एक बटा तीन, यह जो है बिल्कुल सही आंसर है। चलिए अगला सवाल पे चलते हैं। अगला सवाल यहाँ पे देखो दिया हुआ है, यह सवाल है आपका कि तीन अंकों की छोटी से छोटी संख्या कौन सी है जो चौदह से पूर्णतः विभक्त हो। ये आपको यहाँ पे बताना है कि तीन अंकों की वह छोटी से छोटी संख्या कौन सी है जो कि चौदह से पूर्ण रूप से कट जाएगी। तो तीन अंकों की छोटी से छोटी संख्या कौन सी होगी, ठीक है, यहाँ पर मानो हम लोग लिख लेते हैं तीन अंकों की सबसे छोटी संख्या कौन सी है वो पहले आप लोग यहाँ पे लिख लो। तो तीन अंकों की जो सबसे छोटी संख्या है वो तो सौ है, क्योंकि सौ से पहले निन्यानवे आता है तो वो दो अंकों की संख्या होगी, उसके बाद सौ, तो सौ जो है वो तीन अंकों की सबसे छोटी संख्या है। अब क्या करोगे तो तीन अंकों की सबसे छोटी संख्या हमने लिख ली सौ, अब इस चौदह से जो है सौ को भाग देके देखो, ठीक है, क्या करेंगे हम लोग, तो हम लोग जो है ये देखो चौदह से जो है हम लोग को सौ में भाग दे देना है, ठीक है, यहाँ पे किसी को भी दिक्कत नहीं होगा। अब चौदह से सौ में भाग दो, जल्दी से बनाने का कोशिश करना है इसको, देखते हैं किसका किसका आंसर कितना आ रहा है, बिल्कुल सही सब कोई करेंगे और बताएँगे, ठीक है। तो चौदह से सौ में भाग दो, तो चौदह सतह कितना हो गया, तो चौदह सतह देखो आपका होता है अंठानवे, ठीक है, यहाँ तक किसी को भी दिक्कत नहीं होगा। अब इसमें से घटाओगे तो बचेगा दो, ठीक है, यहाँ तक सबको याद है। अब जब यहाँ तक आ चुके हो तो देखो सौ टोटल वो संख्या था जो हमारा तीन अंकों का सबसे छोटा संख्या है, माइनस क्या करो जिससे भाग दिए हो, यहाँ पे क्या होगा प्लस, प्लस में जिससे भाग दिए हो वो, और माइनस में जो शेषफल बच गया वो, मतलब किसी प्रकार से आपका बन जाएगा। सौ देखो सबसे छोटा संख्या तो जो हमने माना था, प्लस में क्या आ गया तो चौदह जिससे भाग दिया और दो जो कि शेषफल बच गया, तो यहाँ पर अब कितना हो गया, तो ये हो गया सौ प्लस में बारह, मतलब कि राइट आंसर कितना है, तो यह देखो आपका हो जाएगा एक सौ बारह। यह जो है बिल्कुल सही आंसर होगा। क्या हो गया आंसर, तो ऑप्शन ए एक सौ बारह वालों का सही है, ठीक है, जिनका भी एक सौ बारह करना उनका आंसर बिल्कुल सही आया है। चलिए अगला सवाल पे चलते हैं। अगला सवाल देखो, ये क्वेश्चन हमने कुछ दिन पहले ही किया था, एक दिन पहले, तो इसको आज नहीं करेंगे, वही वाला क्वेश्चन ये है, तो ये नहीं करने वाले हम क्योंकि ये कुछ दिन पहले ही मैंने इसको बनवा दिया है, कल ही मैंने बनवाया था शायद।
चलो यहाँ पर आपका आप जो है मैथ का अंतिम क्वेश्चन है, ठीक है, मैथ का लास्ट क्वेश्चन रहेगा आपके लिए। यह देखो दिया हुआ है कि दो संख्याओं के महत्तम समापवर्तक तथा लघुत्तम समापवर्तक क्रमशः आठ तथा अड़तालीस है, यदि इनमें से एक संख्या चौबीस हो तो दूसरी संख्या क्या होगी। ये वाला सेम क्वेश्चन मैंने आप सबको समझाया था कैसे बनाना है, मैंने आपको पहले भी पढ़ा रखा है। चलिए देखते हैं किसका किसका आंसर आता है, ठीक है। तो आप सबको एक फॉर्मूला पता है, फॉर्मूला क्या होता है, तो फॉर्मूला आप सब जानते हो, दो संख्या का गुणनफल बराबर क्या होता है, तो दो संख्या का गुणनफल बराबर फॉर्मूला है देखो एचसीएफ गुना में एलसीएम, ठीक है। एच दो संख्या का गुणनफल, तो एक संख्या हमारा 24 दिया हुआ है, ठीक है, अगला संख्या को मानो हमने एक्स मान लिया दूसरा संख्या को, ठीक है, बराबर में एचसीएफ, एचसीएफ कितना है तो 8, एलसीएम कितना है तो यह है देखो 48, ठीक है। एक्स बराबर कितना हो गया तो ये हो गया देखो 8 गुना में 48 बटा में 24, 24 से दो बार में 48 कट गया, 8 दूनी कितना आ गया 16, मतलब इसका सही आंसर होगा ऑप्शन सी 16। यह जो है बिल्कुल सही आंसर है, सी किए हो बहुत बढ़िया, ज्यादातर का सी है, लगभग का सी ही है, बिल्कुल सही आंसर है। चलिए अगला सवाल पे चलते हैं। अगला सवाल देखो आपको यहाँ पे दिया गया है, यह सवाल है आपका, क्या सवाल मिला हुआ है देखो कि आयोडीन जिस प्रकार से घेंघा से संबंधित है, ठीक है, घेंघा लिखा हुआ है, आयोडीन जो है देखो जिस प्रकार से ये घेंघा लिखा हुआ है, घेंघा से संबंधित है, उसी प्रकार मधुमेह निम्न में से किससे संबंधित है, शक्कर से, वसा से, स्क्रीन से या इंसुलिन से, क्या होगा? तो देखिए आयोडीन जो है वो घेंघा रोग को दूर करता है, आयोडीन से जो है घेंघा रोग दूर होता है। दूसरे प्रकार जो मधुमेह है, जो आपका शुगर है, जो मधुमेह, जो डायबिटीज है, वह देखो आपका दूर होता है इंसुलिन से, ठीक है। तो इसलिए राइट आंसर हो गया ऑप्शन डी। कैसे बना, तो आयोडीन की वजह से देखो घेंघा दूर होता है, घेंघा का इलाज होता है। उसी प्रकार मधुमेह का जो इलाज है वो देखो इंसुलिन से दूर होता है। राइट आंसर क्या हो गया ऑप्शन डी इंसुलिन, ठीक है। चलिए अगला सवाल पे चलेंगे। अगला सवाल देखो आपको यहाँ पे दिया हुआ है कि विषम शब्द ज्ञात करें, फाइंड द ऑड वर्ड, सूक्ष्म जीव, सूक्ष्म फिल्म, माइक्रोफोन या फिर सूक्ष्मदर्शी, क्या होगा? इनमें से कौन सा ऐसा है जो कि अलग है, इनमें से कौन सा ऐसा है जो कि विषम है। चलिए देखते हैं किसका किसका आंसर आता है। बिल्कुल सही करेंगे और सब कुछ बताएंगे यहाँ पे, ठीक है, मिस्टेक नहीं होना चाहिए। क्या दिया हुआ देखो, विषम शब्द की पहचान करें, अलग का पता लगाना है। देखो सूक्ष्म फिल्म, माइक्रोफोन और सूक्ष्मदर्शी, ये तीनों एक ही चीज है, तीनों एक उपकरण है। सूक्ष्म फिल्म, माइक्रोफिल्म जिससे कि छोटा छोटा चीज देख सकते हैं, छोटा छोटा फिल्म को देखते हैं। माइक्रोफोन जिससे आपको अलग अलग चीज एक ये प्रयोग किया जाए माइक्रोफोन का, और सूक्ष्मदर्शी से जो है हम लोग माइक्रोस्कोप से छोटी छोटी चीजों को अच्छे से देख सकते हैं। ये तीनों का तीनों क्या है, तो ये, ये एक यंत्र है, ये तीनों तीनों यंत्र हो गया। लेकिन जो सूक्ष्म जीव है, माइक्रो, ये जो है माइक्रोजेनिज्म जो है ये जीव है, ठीक है, ये आपका सजीव चीज है। तो राइट आंसर क्या हो गया ऑप्शन ए, यह जो है अलग है, ठीक है। ए वालों का आंसर सही है, जो भी ए किए उनका आंसर बिल्कुल सही है, ठीक है। क्या लिखा हुआ है देखो कि यदि कश्मीर को इतना लिखा जा सकता है तो उसी भाषा में R I M S H A K को कितना किस प्रकार लिखेंगे, ठीक है। पहले लिख लेते हैं, देखो क्या लिखा है, के ए S H M I R, इसको कितना लिख रहा है, तो इसको देखो लिख रहा है आठ, ए को लिखा है एक, ठीक है, एस को लिखा है चार, एच को लिखा है दो, एम को लिखा सात, आई को लिखा पांच और फिर आर को लिखा है तीन। तो वही यहाँ पे क्या बोला है हमको, देखो बोल दिया है आर आई एम, फिर अगला क्या है, तो अगला है हमारा एस एच ए के। अब सिंपल सा यही जो मान है इसको दोहरा दो, ठीक है, इसी को लिख दो। आर को कितना लिख रहा है, आर को तीन लिख रहा है, आई को कितना लिख रहा है, पांच लिख रहा है, एम को कितना लिख रहा है, सात लिख रहा है, एस को कितना लिखा है, देखो एस को चार लिखा है तो चार लिख दिए हम लोग, एच को कितना लिखा है दो, ठीक है, ए को कितना लिखा है एक, ठीक है यहाँ पे, और आगे के को कितना लिखा है आठ, मतलब कि राइट आंसर होगा तीन पांच सात चार दो एक आठ। राइट आंसर है आपका तीन पांच सात चार दो एक आठ, यह जो है बिल्कुल सही आंसर होगा। ऑप्शन ए वालों का सही है, ठीक है, जितना का भी ए करना है उनका आंसर बिल्कुल सही है, ए वालों का सही आंसर है। चलिए अगला सवाल पे चलेंगे। अगला सवाल देखो आपको यहाँ पे मिला हुआ है, यह सवाल है उनचास नंबर सवाल है आपका, बिल्कुल सही करेंगे और बताएंगे। देखिए दिया हुआ है आपको यहाँ पर एक सौ एक, फिर दिया हुआ है छियानवे, फिर दिया हुआ है निन्यानवे, फिर है आपका चौरानवे, अगला में है संतानवे, यहाँ पे लगा हुआ है वॉट, फिर है पंचानवे, फिर दिया हुआ है नब्बे। ये चीज आपका मिला हुआ है। देखो एक सौ एक से छियानवे आने में क्या किया, माइनस पांच किया, ठीक है, छियानवे से निन्यानवे आने में क्या किया, प्लस तीन, निन्यानवे से चौरानवे आने में क्या किया, माइनस पांच, चौरानवे से संतानवे आने में क्या किया, प्लस तीन। तो कैसे चल रहा है देखो, पहले माइनस पांच फिर प्लस तीन, फिर माइनस पांच फिर प्लस तीन, प्लस तीन के बाद क्या करते हैं माइनस पांच, मतलब कि पंचा संतानवे में से पांच को घटा दो तो कितना बचेगा, तो वो हो गया बानवे, ठीक है। उसी प्रकार से मानो यहाँ पे बानवे है तो अगला में प्लस तीन तो पंचानवे आ रहा है, और फिर माइनस पांच तो नब्बे भी आ रहा है, इसका मतलब राइट आंसर नाइनटी टू ही होगा, बानवे होगा। सही आंसर क्या हो गया, तो ये हो गया ऑप्शन बी। बी वालों का आंसर बिल्कुल सही है, नाइनटी टू जो है सही आंसर होगा, ठीक है। चलिए अब आज का अंतिम सवाल है यहाँ पे आपका, यह देखो आपको दिया हुआ है, क्या सवाल है, जिस प्रकार लंबा लंबाई से संबंधित है उसी प्रकार चौड़ा किससे संबंधित है, चौड़ाई से, ब्रेड से, नस्ल से या फैलाव से। तो इजी सा क्वेश्चन है, मुझे लगता है कि सबका आंसर आ जाएगा। चलिए जल्दी से कीजिएगा और बताइएगा, सभी का आंसर देखने वाले हैं क्या होगा। देखो तो जिस प्रकार लंबा लंबाई से संबंधित है उसी प्रकार जो चौड़ा है, ये सिंपल सा बात है, चौड़ाई से संबंधित है। जिस प्रकार राइट आंसर क्या हो गया, तो ये हो गया ऑप्शन ए चौड़ाई, ठीक है, क्लियर है सबका यहाँ तक। तो इसी के साथ जो है देखो आपका आज का टोटल उनचास क्वेश्चन हुआ है, जीके में पंद्रह क्वेश्चन हो गया, ठीक है, जीएस में भी जो आपका पंद्रह क्वेश्चन हो गया है, मैथ में जो है आपका देखो आज केवल चौदह क्वेश्चन ही था, रीजनिंग में जो है आपका पांच क्वेश्चन हो गया, तो टोटल उनचास क्वेश्चन हुआ है। सबको जरूर बताएगा उनचास में से आप सबने कितने सवालों को सही किया। जाते जाते सभी क्लास को लाइक जरूर कर देंगे, शेयर करना मत भूलेगा अपने सभी दोस्तों के साथ, उसके साथ साथ जिनने भी सब्सक्राइब नहीं किया है वो सभी सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पर जरूर सेट कर लेना।